Hello, last video में हमने सीखा था कि Arihant Plus के tradingapp पर watchlist कैसे बनाई जाती है, how do we add stocks to the watchlist and how do we delete the watchlist. तो इस वीडियो में हम सीखेंगे कि आपके watchlist को कैसे रिनेम करें और उनमें स्टॉक्स को कैसे रीअरेंज और रिमूव करें। सबसे पहले open your Arihant Plus app और लॉग इन कर लीजिए। चलिए अब हम देखते हैं कि watchlist के एडिट मोड में कैसे एंटर किया जा सकता है। आप तीन तरीके से कर सकते हैं। सबसे आसान है, आप किसी भी watchlist के कोई भी स्टॉक पर लॉन्ग प्रेस कीजिए, आप ऑटोमेटिकली उस watchlist के एडिट मोड में एंटर हो जाएंगे। The second way is, watchlist के एंड में एक एडिट watchlist बटन है, आप उस पर प्रेस करके you can easily enter the edit watchlist mode. Edit mode में जाने के लिए आप ड्रॉप डाउन मेन्यू से मैनेज पेज पर जा सकते हैं। watchlist नेम के साइड पर दिए गए एडिट बटन से भी आप एडिट watchlist मोड पर एंटर कर सकते हैं। चलिए अब हम देखेंगे कि आप अपनी watchlist में स्टॉक्स को कैसे रीअरेंज कर सकते हैं। एडिट मोड एक्टिवेट करने के बाद स्टॉक्स रीअरेंज करने के लिए स्टॉक के लेफ्ट साइड पर दिए हुए लाइंस पर क्लिक कीजिए और ड्रैग करके जहां पर भी वो स्टॉक प्लेस करोगे वो ऑर्डर सेव हो जाएगा। And you're done. Yes, it's that easy. चलिए अब हम देखते हैं कि watchlist को रिनेम कैसे करें। watchlist रीनेम करने के लिए बस एडिट मोड में जाकर watchlist नेम पर क्लिक कीजिए और नया नेम टाइप कर दीजिए। एंश्योर that आपके watchlist का new name is maximum fifteen characters long और वो एक ही वर्ड का हो। After typing the new name बस बैक बटन प्रेस कीजिए and your new watchlist name will be saved. Oh yes, it is that easy. चलिए अब हम देखते हैं कि watchlist से स्टॉक्स को कैसे डिलीट किया जा सकता है। स्टॉक्स को watchlist से डिलीट करने के लिए एडिट मोड में जाके स्टॉक नेम के राइट साइड पर दिए हुए क्रॉस मार्क पर क्लिक कीजिए, फिर डिलीट कंफर्म कीजिए।